समुद्र की गहराईयों में रहने वाले छोटे बड़े जीव, उनका व्यभार, उनकी आदतें, शोध करताओं को अपनी ओर आकर्शित करते हैं समुद्र की किनारे पाये जाने वाले शंक और सीव, देखने में जितने खुबसूरत हैं, इनके अंदर रहने वाले जीवों के जीवन से जुड़े पहलू, उतने ही रोचक। अध्यायन में टीम ने नाटिका टिगरीना की, शिकार के खोल को तोड़ने की क्षमता, शिकार के आकार के चयन और हमले के वक्त सीव को ड्रिल करने की जहा के चयन पर शोध किया वैज्यानिकों ने ये जानने की कोशिश की की समय के साथ परियावरण में आये बदलावों के साथ सीव का विकास कैसे हूँ साथ ही वैज्यानिकों ने पोशक तत्वों की कमी के कारण एन टिगरीना के व्यभार में होने वाले हिंसक प्रभावों को भी जाचने का प्रयास किया We set up an experiment with live natica tigrina. This is a type of gastropod which is grilling other shells. We provided the natural prey to it which is another clam shell and we vary different conditions and try to understand at which condition do they attack each other rather than going after the bivalves which are their usual prey items. What we found is if the density of the bivalve prey is very low, in other words, when the bivalve prey is very rare, then they do not go after bivalve prey, rather they actually kill each other. So they become cannibalistic. Natica tigrina या N tigrina एक मासाहारी स्नेल है जो खास्त दौर से कार्डियम प्रजाती के खोलदार मोलस्क को अपना शिकार बनाता है शिकार को खाने के लिए ये उसके खोल पर हमला करने का अभ्यास करता है मोलस्क पर ये दो तरीकों से हमला करता है यांत्रिक और रासायनिक मोलस्क के खोल को गलाने में मदद करता है आमतोर पर Natica हमले के दौरान सीब के ऐसे हिस्से पर ड्रिल करना पसंद करते हैं जिससे शिकार के समय उन्हें ज्यादा बल मिल सके Natica सीब के दो हिस्सों पर हमला करता है सीब के उपरी हिस्से पर या फिर उसके सिरे पर अधिकतर मासाहारी स्नेल सीब के सिरे पर हमला करते हैं ऐसा पाया गया है कि तेज भूख लगने पर तिगरीना शिकार के धार क्षेतर पर ड्रिल करने के बजाए उसके उपरी हिस्से पर राडियुला के जरिये हमला करते हैं ऐसी स्थिती में स्नेल ना तो शिकार के आकार पर ध्यान देते हैं और ना ही उसे तोड़ने की जगा के चयन पर. उनका सारा ध्यान अपनी भूख को शान्त करने पर केंद्रित हो जाता है. शूद करताओं के इस अध्यान को International Journal for Geosciences and Paleo Geography, Paleo Climatology, Paleo Ecology में प्रकाशित किया गया है. नाटिका की भूख लगने की प्रवर्ती पर प्रयोक्षाला में हुए इस अध्यान को जल्द ही प्राकृतिक वातावरन में पूरा करने की कोशिश की जा रही है.